मुझफवनगर पुलिस और शातिर लुटेरों की बीच होई मुटभेड में एक बदमाश के पैर में गुली लगने से वो गायल हो गया मुटभेड में हैट कॉंस्टिबल के हाथ में भी गोली लगी पुलिस ने गायल लुटे रहे और इसके एक साथी फौजी सहेत तीन बदमाशों को गिरफतार किया है पुलिस ने मौके से बाइक तमंचा और अने सामान बरामद किया है बरतल पुलिस को कस्बे के रोड पर बदमाशों के होने की सूच न मिली इंस्पेक्टर पुलिस बलके साथ मौके पर पहुंचे इसी दोरान बिननमबर की अपाची बाइक सवार तीन बदमाशों ने फायर करते हुए भागने का प्रयास किया जब अभी फायरिंग में एक बदमाश के दोनों पैर में गोली लगी जबकि एक हैट कॉंस्टिबिल भी हाथ में गोली लगने से घायल हो गया पुलिस ने घायल सही तो तीन बदमाशों को मौके से गरफतार कर लिया पुलिस ने उनसे बिन नंबर की अपाची बाइक, तमंची और लूट का निस समन बरामत किया सर मुटबेड हुए है क्या कुछ मामला था पूरा दिनांक 10 जुलाई को गराम राजपुर चाजपुर के एक युवक जो बैंकिंग कोर्सपोंडनेंट का कारे करता है वो डांगरोल से अपने घर आ रहा था, तो उसके दो बाइक सवार युवकों ने उससे लूट की, तमंचा के बल पर लूट की थी, उसके पास से उसका बैग, जिसमें उसका प्यूएस मशीन, उसके कुछ नगदी, दो मुबाइल फोन और अन्य डॉकुमेंट जो हैं लू वाइक सवार फिर से शेतर में घूम रहे हैं और फिर से कोई लूट की घटना को अंजाम ले सकते हैं, यहां कस्वा बढ़कदा रोड पर जब पुलिस द्वारा मुकवीर की सूचना पर चेकिंग लगाई गई, तो उनके द्वारा पुलिस पर फायर किया गया, इको के खे उस बरामद हुए हैं, साथ ही लूटे गई नकद में से 50,000 रुके बरामद हो गए हैं, लूटा हुआ फोन भी बरामद हो गया है, लूटा हुआ वादी का बैग और उसमें P.O.S. मशीन और वादी के अन्या दस्तावेश भी इसमें बरामद हुए हैं अपनी चुटी के दौरान सेना केस जवान ने अपने बचपन के दोस्तों के साथ मिलकर, कोछ दिन पूरुए एक व्रक्ति के साथ लूट की घटना को अन्जाम दिया था पंजाब केसर टीवी के लिए मुजफ़र नगर से अमित कुमार की रिपोर्ट